तो आज हम बात करने वाले हैं LIQUID ELEMENTS के बारे में और उनकी प्रॉपर्टी और यूजेस के बारे में। LIQUID ELEMENTS को याद करते ही सीधे हमें गब्बर सिंह को याद करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे एक ट्रिक रहने वाली है, वो गब्बर सिंह से रिलेटेड है। तो ये वो छह एलिमेंट्स है जो कि लिक्विड होते हैं। इसमें से कुछ एलिमेंट्स ऐसे हैं जो रूम टेम्परेचर पे लिक्विड होते हैं और कुछ एलिमेंट्स ऐसे हैं जो थोड़ा सा अगर टेम्परेचर बढ़ जाए, रूम टेम्परेचर से थोड़ा सा अगर टेम्परेचर बढ़ जाए तो फिर वो लिक्विड होते हैं। तो ट्रिक है रब्बा गब्बर फिर कैसे मरेगा। मतलब आपको मालूम ही है, शोले मूवी के अंदर एक बार मार दिया था, फिर वो वापस जिंदा हो गया, तो फिर वापस कैसे मरेगा, ऐसे हम बोल रहे हैं, ठीक है। एक ट्रिक है बस। कुछ कुछ जगह पे ये भी ट्रिक मिलती है, रब फिर से सजनी हो गई बुरी अब। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखें तो यू यू बी है। यू यू बी का मतलब अननबियम। ये पहले जब वो एलिमेंट नहीं मिला था तब की बात है, तब उसका नाम यू यू बी बोला जाता था, अननबियम। और अब वो सी एन मतलब कि कॉपरनिकम के नाम से जाना जाता है। लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि उसमें लिक्विड होने के चांसेस है और सॉलिड भी हो सकता है, लिक्विड भी हो सकता है, तो उसके ऊपर कोई क्लैरिटी है नहीं, इसलिए मैं उसे लिस्ट में नहीं डालता हूँ, क्योंकि आई यू पी एस सी वाले भी क्लियरली नहीं बता सकते, तो हम और आप कौन होते हैं बताने वाले, तो इसलिए उसके ऊपर एक डाउट है, इसलिए उसे मैंने साइड में रखा है। और कुछ जगह पे ये ट्रिक भी मिलती है कि गंदा ब्रोमीन कैसे होगा फिर अब रब, तो यहाँ पे भी वही चीज़ है। वैसे एलिमेंट्स तो वही है, खाली ऑर्डर आगे पीछे करके नाम बदल दिया है, ट्रिक अलग है, बाकी वही चीज़ें है। और मैं यहाँ पे भी नहीं मानता हूँ कि जो कॉपरनिकम है वो लिक्विड हो सकेगा। अभी वो होगा कि नहीं होगा वो बात की बात है, पर अगर आपके सिलेबस में कुछ आ रहा है, अगर लिखा हुआ है तो फिर आप लिखो, नहीं लिखा हुआ है तो मत लिखो। इस हिसाब से सिर्फ और सिर्फ दो एलिमेंट्स है जो कि रूम टेम्परेचर पे लिक्विड होते हैं, वो है मर्क्यूरी और ब्रोमीन। मर्क्यूरी एक डी ब्लॉक का एलिमेंट है, उसका सिंबल एच जी है, एटॉमिक नंबर 80 है। ब्रोमीन जो है वो पी ब्लॉक का एलिमेंट है, उसका सिंबल बी आर है और एटॉमिक नंबर 35 है। तो हमने ये बात ऑलरेडी क्लियर कर ली है, दो ही एलिमेंट्स ऐसे हैं जो कि रूम टेम्परेचर पे लिक्विड होते हैं और, और भी चा-, चार एलिमेंट्स है जो कि रूम टेम्परेचर से थोड़ा टेम्परेचर बढ़ जाए तो फिर वो लिक्विड मिलेंगे। लैटिन में रूबिडियस मतलब रेड होता है और वहां से ही रूबिडियम का नाम लिया गया है। बाकी की सारी इन्फॉर्मेशन आप देख ही सकते हो, मेल्टिंग पॉइंट हो, बॉइलिंग पॉइंट हो, एटॉमिक नंबर, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, कुछ भी जो देखना है आप सब चीज़ें देख ही सकते हो। आइसोटोप्स, रिलेटिव एटॉमिक मास आप देख सकते हो और आप याद कर सकते हो, नोट डाउन कर सकते हो। रूबिडियम एक सॉफ्ट मेटल है जो जल्दी से आग पकड़ लेती है, फायर पकड़ लेती है हवा में। और बात करें तो वाटर के साथ, तो उसके साथ भी ये रिएक्ट करती है विगरसली या फिर वायोलेंटली, मतलब बहुत खतरनाक तरीके से रिएक्ट कर सकती है। और रूबिडियम के और भी यूजेस है, फोटो सेल्स के अंदर उसे यूज किया जाता है, वैक्यूम ट्यूब में से ऑक्सीजन के ट्रेसेस निकालने के लिए यूज करते हैं रूबिडियम को। स्पेशल टाइप के ग्लासेस बनाने के लिए भी रूबिडियम का यूज होता है। आयन इंजिन्स के अंदर भी रूबिडियम को यूज किया जाता है। रूबिडियम सीसियम से थोड़ा लेस रिएक्टिव है। वेपर टर्बाइन के अंदर इसे एक वर्किंग फ्लूइड के तरह माना जाता है और थर्मो इलेक्ट्रिक जनरेटर्स के अंदर भी उसका यूज किया जाता है। और फायरवर्क्स मतलब कि पटाखों के अंदर उसका यूज किया जाता है, पर्पल कलर उसके अंदर देने के लिए, जो उसकी फ्लेम होती है ना उसमें पर्पल कलर देने के लिए यूज किया जाता है।
बायोलॉजिकल रोल अगर हम बात करें रूबिडियम का तो उतना ज़्यादा पता नहीं है, लेकिन फिर भी हम इतना बोल सकते हैं कि वो नॉन टॉक्सिक है, मतलब वो हानिकारक उतना नहीं है। फिर भी इसकी केमिकल सिमिलरिटी पोटेशियम से मिलती जुलती है। हम इसे एब्जॉर्ब करते हैं हमारे फूड में से और तकरीबन हर एक इंसान इसे आधे ग्राम जितना कंज्यूम करता है, स्टोर करता है। रूबिडियम थोड़ा सा रेडियो एक्टिव है, सो इसका यूज़ ब्रेन ट्यूमर को लोकेट करने के लिए, मतलब पता करने के लिए यूज़ किया जाता है, क्योंकि ये ट्यूमर में कलेक्ट हो जाता है, बट नॉर्मल टिश्यू मतलब जो हेल्दी टिश्यू होती है उसमें ये कलेक्ट नहीं होता वहाँ पे। अगर हम नेचुरल अबंडेंस की बात करें, मतलब ये कैसे मिल के आता है वो सब, रूबिडियम हमें कुछ मिनरल्स में मिल के आता है, जैसे कि pollucite, carnallite, leucite, lepidolite. Lithium extraction में एज अ बाय प्रोडक्ट हमें रूबिडियम मिल जाता है। पोटेशियम मिनरल्स और ब्राइन्स के अंदर भी रूबिडियम होता है। ये सब उसके और कमर्शियल सोर्सेज है। वैसे गैलियम की खोज 1875 में हुई थी और जिस व्यक्ति ने इसे खोजा था उसके खुद के नाम में लेकोक ये आपको नाम दिख रहा है, ठीक है। तो इसके बारे में मैं थोड़ी देर में आपसे बताता हूँ इसे क्या हुआ था, क्यों इसका नाम गैलियम हुआ, उसके बारे में हम बात करेंगे। बाकी सारी चीज़ें आप देख ही सकते हो, स्क्रीन पे आपके सामने अवेलेबल है। तो ये जो लेकोक जी थे, इनके खुद के नाम में ही रूस्टर ये मीनिंग आता है, रूस्टर, गैलस, ये सब आप मीनिंग देख सकते हो जो लैटिन के वर्ड्स है। तो उसी के नाम पे से उन्होंने फ्रांस के मैप से इंस्पायर्ड होके और ये जो आप सिंबल देख रहे हो ये सब कुछ तो उन्होंने सोचा होगा और फिर उन्होंने अपना एलिमेंट का नाम रख दिया गैलियम, ठीक है, जिसका एटॉमिक नंबर 37 है और एक सॉफ्ट सिल्वरी वाइट मेटल जैसा होता है और सिमिलर टू एल्यूमिनियम जैसा होता है। गैलियम आर्सेनाइट जो है उसका जो स्ट्रक्चर है वो सिलिकॉन से सिमिलर है, इसीलिए उसको इलेक्ट्रॉनिक्स की इंडस्ट्री में सिलिकॉन का सब्सटीट्यूट माना जाता है, मतलब उसको उसकी जगह पे यूज़ किया जाता है। और सेमीकंडक्टर्स में और, और भी बहुत सारी जगह पे गैलियम के यूजेस है। एलईडी में यूज़ किया जाता है, एलईडी मतलब लाइट एमिटिंग डायोड्स, जो कि आप सेमीकंडक्टर चैप्टर के अंदर देखोगे। इसे क्यों यूज़ किया जाता है? बिकॉज ये इलेक्ट्रिसिटी का लाइट में कन्वर्जन कर सकता है। सोलर पैनल्स में भी यूज़ किया जाता है। गैलियम नाइट्राइड है वो भी एक सेमीकंडक्टर है, इसलिए इसका इलेक्ट्रॉनिक्स में बहुत ज़्यादा यूज़ है। और गैलियम बहुत सारी मेटल्स के साथ में एलॉय बनाने के लिए भी तैयार होता है और इसको पर्टिकुलरली लो मेल्टिंग एलॉयज में यूज़ किया जाता है क्योंकि इसका बॉइलिंग पॉइंट हाई है, जो इसको एकदम परफेक्ट बनाता है। बायोलॉजिकल रोल की अगर हम बात करें तो गैलियम का कोई बायोलॉजिकल रोल वैसे तो हमें पता अब तक नहीं चला है, लेकिन ये नॉन टॉक्सिक होता है, मतलब ये हानिकारक नहीं होता है हमारे बॉडी के लिए। अगर नेचुरल अबंडेंस की बात करें तो ये कुछ मिनरल्स में ट्रेस अमाउंट में, मतलब कि बहुत कम अमाउंट में मिलता है। Diaspore, sphalerite, germanite, bauxite and coal, ये सब चीज़ों में मिलता है। It is mainly produced as a by product of the zinc refining. Zinc refining में एक बाय प्रोडक्ट है। अगर आप गैलियम थ्री हाइड्रोक्साइड का इलेक्ट्रोलाइसिस करोगे पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के अंदर, मतलब कि KOH के अंदर, तो आपको ये जो मेटल है गैलियम ये आपको मिल सकती है। अगर अब हम बात करें ब्रोमीन की, तो ब्रोमीन के बारे में तो हमें पता है कि ग्रुप सत्रह का एलिमेंट होता है, एटॉमिक नंबर पैंतीस होता है और वैसे ये दिखने में रेडिश होता है और ये लिक्विड होता है, रूम टेम्परेचर पे भी लिक्विड होता है। इसका जो नाम है उसका मतलब होता है स्टेंच। इसका जो नाम है उसका मतलब होता है स्टेंच, ग्रीक में स्टेंच, बराबर। स्टेंच का मतलब होता है बहुत ही ज्यादा बदबूदार, ओके, और ये होता भी है। ये जो इमेज है आप देख सकते हो, इसके अंदर आपको रिच कलर दिखेगा, मतलब एकदम खतरनाक जैसा कलर दिख रहा है, लिक्विडिटी दिख रही है, एरोमेटिक नेचर दिख रहा है, मतलब आपको इसमें वो ये भी आपको मालूम पड़ सकता है कि एक स्मेल होगा। अभी आप बोलोगे देख के तो कैसे स्मेल मालूम पड़ेगी, बट होती है, ठीक है। और ये टैक्स एकदम टॉक्सिक स्मेल होती है, डीप रेड, ऑयली लिक्विड और टॉक्सिक स्मेल, यही सब चीज़ें इसमें होती है। ब्रोमीन का यूज़ एग्रीकल्चर में, डाई स्टफ्स में, इंसेक्टिसाइड्स में, फार्मास्यूटिकल्स में, केमिकल इंटरमीडिएट्स के तौर पे ये सब चीज़ों में होता है। और भी उसके बहुत सारे यूजेस थे, पर बाद में जैसे मालूम पड़ा कि इसके अंदर टॉक्सिसिटी भी होती है तो इसका यूज़ धीरे धीरे कम कर दिया गया। ये फ्लेम रिटार्डेंट के तरीके पे भी यूज़ होते हैं। फ्लेम रिटार्डेंट मतलब जो फ्लेम को रिटार्ड करेगा, कम करेगा, और काइंड ऑफ फायर एक्सटिंग्विशर जैसा। इन्हें फर्नीचर फॉर्म में भी यूज़ किया जाता है, प्लास्टिक केसिंग्स में और इलेक्ट्रॉनिक्स के सामान में इसे यूज़ किया जाता है ताकि वो लेस फ्लेमेबल बन जाए, मतलब आप उसको आग लगाओ तो वो जले ना। फिर भी फ्लेम रिटार्डेंट के तौर पे यूएसए ने इसे बैन कर दिया है because इसकी टॉक्सिसिटी बहुत ज़्यादा है। ऑर्गेनोब्रोमाइड्स को हेलोन फायर एक्सटिंग्विशर्स की तरह यूज़ किया जाता है, जिसका उपयोग म्यूजियम्स में, एरोप्लेन्स में, टैंक्स में, मतलब कि युद्ध के दौरान ये सब जगह पे होता है। सिल्वर ब्रोमाइड जो है वो फिल्म फोटोग्राफी में यूज होता है। ब्रोमीन का उपयोग वन कोमा टू डाइब्रोमोइथेन बनाने के लिए भी यूज किया जाता है, जो कि एक एंटी नॉक एजेंट है। अगर हम बायोलॉजिकल रोल की बात करें तो ब्रोमीन बहुत कम अमाउंट में प्रेजेंट होता है as bromide in living organisms, सब ऑर्गेनिजम्स के अंदर। However it has no known biological role in humans, मतलब कि कोई इसका रोल तो है नहीं। और इसका गले पे, स्किन पे और आंखों में इरिटेटिंग इफेक्ट होता है। अगर नेचुरल अबंडेंस की बात करें तो ब्रोमीन जो है वो इलेक्ट्रोलाइसिस से प्राप्त किया जा सकता है, और मतलब ब्राइन सॉल्यूशन में से। ये यूएसए, इसराइल और चाइना में ज़्यादा करके होता है। और आज की तारीख में अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा सी वाटर से एक्सट्रैक्ट करके इसको कमर्शियली और इकोनॉमिकली वायबल बनाया गया है, मतलब ये चलता है इकोनॉमिकली, ये फायदेमंद चीज़ है। और डेड सी जो इसराइल के पास आता है वहाँ पे ये सब जगह पे ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट की अबंडेंस ये दिखाता है natural naturally, which is good, मतलब बहुत ज़्यादा मात्रा में मिल जाता है। अगर हम फ्रांशियम की बात करें तो फ्रांशियम जो है उसे फ्रांस के नाम पे से ही नाम दिया गया है और बाकी की सारी इन्फॉर्मेशन तो आप देख ही सकते हो। रूम टेम्परेचर से अगर टेम्परेचर थोड़ा सा बढ़ जाए तो फ्रांशियम लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है। फ्रांशियम जो है उसकी हाफ लाइफ सिर्फ और सिर्फ 22 मिनट की होती है और उसके कुछ ज़्यादा यूजेस तो है नहीं। ये एक रेडियो एक्टिव मेटल है और फ्रांस ने इसके नाम को अपने नाम पे से रखा है। फ्रांशियम का वैसे बायोलॉजिकली कोई ज़्यादा खास यूज़ नहीं है और ये एक टॉक्सिक एलिमेंट है रेडियो एक्टिविटी होने के कारण। न्यूट्रॉन बॉम्बार्डमेंट ऑफ रेडियम के कारण हमें फ्रांशियम मिल सकता है, मतलब बनाया जा सकता है, और इसे थोरियम के ऊपर प्रोटॉन की बॉम्बार्डिंग करके भी बनाया जा सकता है, और इसे थोरियम के ऊपर प्रोटॉन की बॉम्बार्डिंग करके भी बनाया जा सकता है। रेडियम के ऊपर न्यूट्रॉन की बॉम्बार्डमेंट करके और थोरियम के ऊपर प्रोटॉन की बॉम्बार्डमेंट करके भी बनाया जा सकता है। सीसियम, गुस्ताव किरचॉफ और रॉबर्ट बंसेन ने 1860 में सीसियम को डिस्कवर किया था। सीसियस का मतलब लैटिन में स्काई ब्लू होता है, जो कि इसकी फ्लेम की कलर पे से नाम लिया गया है। जैसे आपको पता ही है, सीसियम जो है वो ग्रुप वन का एलिमेंट है, एस ब्लॉक में आता है। रूम टेम्परेचर पे ये सॉलिड होता है, रूम टेम्परेचर से अगर टेम्परेचर थोड़ा बढ़ जाए तो फिर ये लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है। सीसियम जो है वो सॉफ्ट गोल्ड कलर मेटल है, जो कि एयर के साथ फटाक से रिएक्ट कर लेता है और वाटर के साथ एक्सप्लोसिवली रिएक्ट करता है। इसका use highly accurate atomic clocks में होता है। सीसियम कंपाउंड का मोस्ट कॉमन यूज है ड्रिलिंग फ्लूइड। स्पेशल टाइप के ऑप्टिकल ग्लासेस बनाने के लिए भी सीसियम का यूज होता है। एज एज अ कैटलिस्ट भी सीसियम का यूज होता है। एज अ प्रमोटर भी सीसियम का यूज होता है। वैक्यूम ट्यूब के अंदर और रेडिएशन मॉनिटरिंग इक्विपमेंट के अंदर भी सीसियम का यूज होता है। सीसियम क्लॉक को एटॉमिक क्लॉक भी कहा जाता है। This clocks are very vital part of the internet mobile phone networks. मतलब मोबाइल फोन नेटवर्क के सिस्टम्स में, जीपीएस सैटेलाइट्स में, वहाँ सभी में भी सीसियम का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। इसी की वजह से स्टैंडर्ड मेजर ऑफ टाइम मिलता है, मतलब कि स्टैंडर्ड टाइम मिल पाता है। आप देख सकते हो इलेक्ट्रॉन रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी सीसियम की जो है वो nine one nine two six three one seven seven zero cycles per second की है, जो कि बहुत तेज है, बहुत फ्रीक्वेंसी फास्ट है। कुछ सीसियम क्लॉक्स इतनी ज़्यादा एक्यूरेट है, मतलब वन सेकेंड के लिए भी पंद्रह मिलियन ईयर्स के लिए, सोचो बहुत बड़ी बात है ये तो। सीसियम का कोई खास बायोलॉजिकल रोल नहीं है। सीसियम के कंपाउंड जैसे कि सीसियम क्लोराइड जो है वो थोड़े से लो हैजार्ड है, मतलब थोड़े से कम हानिकारक है। सीसियम सीसियम की अगर अबंडेंस की हम बात करें तो ओलेक्साइट, लेपिडोलाइट में के मिनरल्स में मिल के आता है। Pollucite is found in the great quantities at the Barrick Lake, Manitoba, Canada, in the USA, ये सब जगहों पे वो मिल जाता है। इस सब तरीकों से सीसियम प्रिपेयर किया जा सकता है। However most commercial production is done by by product of lithium production. तो जब लिथियम का प्रोडक्शन होता होता है तो सीसियम हमें एज अ बाय प्रोडक्ट मिल सकता है। अब हम बात करेंगे मर्क्यूरी के बारे में। मर्क्यूरी सबको पता है लिक्विड होती है रूम टेम्परेचर पे, बाकी सब चीज़ें आप देख सकते हो उसके बारे में। ये जो सिंबल आप देख रहे हो मर्क्यूरी के बारे में, ये इसका ट्रेडिशनल सिंबल है, क्योंकि ये एस्ट्रोलॉजिकली प्लेनेट मर्क्यूरी का सिंबल है। ड्रैगन और सेपरेट कलर का जो आप बैकग्राउंड देख रहे हो ना, इसे बहुत पुराने जमाने से मर्क्यूरी के साथ एसोसिएट किया गया है। ये एक लिक्विड सिल्वरी मेटल जैसा होता है। मर्क्यूरी के बारे में लोग सालों से उत्सुक है। ये एक हैवी लिक्विड मेटल है, बट ये एक टॉक्सिक मेटल है, इसकी वजह से इसके कोई ज़्यादा यूजेस कर पाते नहीं है। इसका मेन यूज केमिकल इंडस्ट्री में एज अ कैटलिस्ट होता है। कुछ कुछ जगह पे इलेक्ट्रिकल स्विचेस और रेक्टिफायर्स की तरह भी इसे यूज किया जाता है।
पहले इसका major use manufacture of sodium hydroxide and chlorine by electrolysis of brine solution से किया जाता था। This plants will all be phased out by 2020, मतलब अब तक में ये प्लांट बंद हो जाने चाहिए। It was also commonly use in batteries, fluorescent lights, वहाँ सब जगह पे भी मर्क्यूरी का यूज़ किया जाता था। फेल्ट प्रोडक्शन, थर्मोमीटर्स में भी तो आपको मालूम ही है, बैरोमीटर में भी किया जाता था। और धीरे धीरे इनका भी यूजेस बंद होने लगा है। मर्क्यूरी जो है वो आराम से एलॉयज बना लेता है, जिसे अमालगम्स कहते हैं, with other metals such as gold, silver, tin, ये सब के साथ वो अमलगम बना लेता है। Ease with which it amalgamates with gold made it useful in recovering gold from its ores. तो गोल्ड को उसकी ओर्स में से निकालना आसान हो जाता है because of mercury, which is good because आपको तो मालूम ही है गोल्ड एक बहुत महंगी मेटल है। मर्क्यूरी अमालगम्स का उपयोग डेंटल फिलिंग्स में भी किया जाता है, मतलब दांतों की सर्जरी में। Mercury mercuric sulphide vermilion is a high grade bright red paint pigment but very toxic होता है, तो इसे यूज अच्छे से करना चाहिए, सावधानी से करना चाहिए। मर्क्यूरी का वैसे तो बायोलॉजिकली ज़्यादा कोई बड़ा रोल है नहीं, बट ये हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म में थोड़ा थोड़ा अमाउंट में प्रेजेंट होता है और एनवायरनमेंट में भी बहुत प्रमाण में मिल जाता है। हम जितना भी फूड खाते हैं उसमें से बहुत थोड़े से अमाउंट में मर्क्यूरी उसके अंदर होता है, बहुत थोड़े प्रमाण में। अगर हम हमारे डेली इंटेक की बात करें तो हम रोज़ 0.01 मिलीग्राम जितना या फिर 0.03 ग्राम जितना पूरी लाइफ के अंदर मर्क्यूरी कंज्यूम करते हैं। 0.03 ग्राम पूरी लाइफ के अंदर है, तो इतना ज़्यादा नहीं होता, पूरी लाइफ की बात हो रही है यहाँ पे। And this we can cope with easily, however in much higher doses it is toxic. वो तो आपको पता ही है, ज़्यादा हाई डोज ले लेंगे तो टॉक्सिक हो सकता है, वो तो पता ही है। मिथाइल मर्क्यूरी एक फॉर्म है मर्क्यूरी का, वो बहुत ज़्यादा डेंजरस होता है, जो फ्लैश ऑफ फीसिस के अंदर अक्यूमुलेट हो जाता है, मतलब वहाँ इकट्ठा हो जाता है, और उसे अगर कोई लोग खा ले तो फिर वो उन्हें बीमार कर सकता है, इसलिए ध्यान रखना चाहिए। अगर हम नेचुरल अबंडेंस की बात करें तो मर्क्यूरी रेयरली अनकम्बाइंड मिलता है, अदरवाइज वो किसी ना किसी के साथ कंबाइंड ही मिलता है। बट इसकी ड्रॉपलेट्स सीनाबार ओर्स में, मतलब कि मर्क्यूरी सल्फाइड्स में मिल सकती है। चाइना, किर्गिस्तान, ये सब मेन प्रोडक्शन करते हैं मर्क्यूरी का। ये मेटल हमें कैसे मिलती है, तो सीनाबार को हम एयर के फ्लो में, मतलब एयर के करंट में हीट करते हैं और फिर उसके वेपर्स को कंडेंसेशन करके अलग कर लेते हैं, तो इस तरीके से हमें ये मेटल मिल जाती है।